और तुम्हें जितना भॉकना है तुम भॉको क्यूंकि तुम्हारी जात ही इसे कुछो को एक लोग के और यह सब करना डोमगणामा मखेना तो मैं आपको एक बात बता दू है मेरे बच्चों को, अपने हस्बेंट को, अपने घर को कैसे मैनेज करना है, मुझे बहुत अच्छी तरीके से आता है तुम जैसे कुट्टों की जरुत नहीं है मुझे, जो यहां आकर भौक कर जाते हैं, जाईए अपने घर में भौकिए, वहां तुमारी नहीं चलती, क्योंकि तुमें कोई देखने वाला और तुमें कोई सुनने वाला नहीं है इसलिए तुम यहां आते हो कुट्टों की तरह भौकते हो और अपने जात दिखा कर चले जाते हो आई बस समझ में, और कुछ सुनना है, तो वो भी मैं सुना दूँगी मुझे उससे कोई वो नहीं है जैसा बोलोगे, ऐसा सुनोगे क्योंकि मुझे मैं पहले ही सोचती थी कि नहीं छोड़ो पर अब जैसे जैसे हर चीजे समझ रही हूं उस टेम पे मुझे लगता है जितना सहोगे उतना लोग आपको सुनाएंगे इसलिए सहना कर दिया है बंद और तुमें जितना भौकना है तुम भौको, क्योंकि तुमारी जाती कुत्ते की है तो कुत्ते की जात को भौकना ही आता है और तो कुछ आता नहीं है और तुम और कुछ कर भी नहीं सकते है और बहुत सारे ऐसे आज कमेंट्स देखे मैंने, क्योंकि ये तो मुझे पता है कि जब आपकी वीडियो अरिच करती है, आपको लोग देखते हैं, तो सभी लोग आपको accept नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पहली बार में कोई आपको नहीं जानता है, ठीक है न, पर ऐसे भी लोग ह मचते हैं, तब जाके आपके उपर trust करते हैं, क्योंकि उनको एक वीडियो से साटिफाइस नहीं होते हैं, उनको कम सी कम आप 10-12 वीडियो आपकी watch नहीं करते हैं, तब तक आपको judge नहीं कर सकते हैं, तो ये सरिफ उस बत्तमीज के लिए और बच्चों के लिए बोला, मेरे और जिसकी जैसी फिक्रत है, वो अपनी फिक्तत से बदल नहीं सकता है, ठीक है, तुम बोलो, लिखो, मुझे कोई फरक नहीं बढ़ता है, और मैं मोटी हूना, तो मेरा आदमी खिलाने का दम रखता है, तू पने बीवी को खिला, अपनी मा को खिलाना जाके, और तेरे पे न अदम रखता है, मेरा आदमी, तो मेरे मूझ से जादा कुछ मत निकलवाओ, ना मैं निकालना चाहती हूँ, मैं सिंपल तरीके से अपना व्लॉग शूट कर रही थी, सब चीज़े ठीक चल रही थी, अभी रिसंटल मैंने कमेंट्स देखाना, मेरा दिमाग खुम किया, मैं तुझे पता चल जाएगा, आपको यहां कमेंट मैं वो शेयर कर दूँगी कि उसने कितनी वहियात तरीके से लेंग्विज यूज की है, और उसकी लेंग्विज का जवाब देना तो यह तरुना जानती है, क्योंकि अब कहते हैं ना, जितना आप सहो के इतना उतना आपको लोग सुनाएंगे, तो सुनना बंद कर दिया है, अब तुम्हें जो करना है, तुम बोलो, और जैसा बोलो के तो भाइव ऐसा सुनोगे भी, पहले बात, दूसरी बात, आपके बारे में बात नहीं हो रही, ऐसे बहुत सारे कमेंट्स हैं, जिनको मैं एक्सेप करती हूं, मतलब, उनकी रESPECT करती हूं, पर कुछ ऐसे कमेंट्स होते हैं, जिनको मैं मानती हूं कि चलो एगनौर मारो, हर यूटूबर यही चाहता है कि उनको चलो एगनौर मारो, पर जब कुछ ऐसे होते हैं जो आपके इगो को हट कर जाए, तो उनको जवाब देना होता है, अब इब सामज में